ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 जनवरी सौंबार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नौटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सौमबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आर्थिक इस्तिती आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली है और धन प्राप्ती के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें ताकि आपकी आर्थिक इस्तिती में इजाफा हो सके धन्यधान प्राप्ती के उदेश्यों की आज पूर्ती हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो साथी साथ समय आज आज आपके लिए बहतरीन परस्तितियां तयार कर रहा है दोस्तो आज आप अपने अंदर अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से रहत मिलेगी आज दोफैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल है दिन की सुरुवात में ही अपने महत्पपून कार्रों से सम्मंदित रूप रेखा आप बना ले संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक रहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधभूत परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्य में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में ऐ प्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं अपने काम के प्रति एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्र भी आपको करनी पड़ सकती है विध्यार्तियों को भी किसी कमपटिशन में सपलता मिलने की आज पूरी संभाव ना है दोस्तो इस समय की की गई महनत के उचित परिणाम हासिल करने के लिए करम प्रधान तो होना ही पड़ेगा इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी संबंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जी है दोस्तो आज भाग्य आपके पक्ष में है पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित पैरणाम आज हांसिल होने वाले हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुबभ होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंजस बहतर बनाए रखने का प्रियास करें ताकि घर परिवार में शुक शांती समर्दि की प्राप्ती हो और घरेलु विकास संबभ हो सके माता पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्य होने पर उनका ख्याल आप विसेश रूप से रखें दोस्तो साथि साथ किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है और कुछ उपलब्दियां भी हाथ से निकल सकती है जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना करना पर सकता है परन्तु जादा सोच विचार करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती है दोस्तो आए के साथ साथ खर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी आप अपनी कोई महत्पपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती हैं इसलिए किसी भी प्रकार की आप लापरवाई ना वरतें दिल की बजाए दिमाग से निर्णेले भविस्ते की चिंता को छोड़कर वरतमान गति विद्यों पर ध्यान अधिक केंद्रित रखें ऐसा करना आपके लिए अवश्य ही लापदायक साबित होगा कभी कभी आपकी संकालू प्रवरती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपने विचारों को सकारात्मक रखना आति आवशक है आज कोई पेमेंट भी आपको करनी पड़ सकती है जिसकी वजह से आर्थिक इस्तिती थोड़ी कमजूर हो सक दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों के साथ फैमिली गैट टूगेदर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुस रहेंगे दोस्तों साते साथ परिवार में कुछ वैचारिक मतवेद भी रहेंगे इसलिए अपने वैस्तम समय में से कुछ समय परिवार के साथ भी व्यतीत करें दोस्तों परिवार का वातावरन आज सकारात्मक रहेगा प्रेम संबंदों में सात्विक्ता रखना आवश्चक हैं साथ साथ पती-पतनी में भावनात्मक तथा विश्वास पू वैवसाइक गतिविदियों में छोटी-छोटी परिसानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छ रहेगा जहां दोस्तों आज वैवसाइक पर पैनी नजर रखें लापरवाय की वजह से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमान जनक इस्तितियां भी उत्पन होने की आसंका है नोकरी पेशावाले ध्यान रखें कि उच्छ अधिकारियों के साथ संबंद खराब ना हों आज का दिन पेमेंट कलेक्शन करने और मा चित परिश्रम के आधार पर तरकी के योग बन रहे हैं दोस्तो साथ साथ किसी अंजान व्यक्ति से अचाना की घनिष्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वैवसाइक गतिविदियों पर बहुती अधिक एकागर चित र साथ साथ कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तैयार कर सकते हैं जिससे आने वाले समय में आपको अवस्य ही फायदा मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो ठकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उचित खानपान और आराम पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें साथ साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप योग करें वयाम करें सोस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निरवत्र होने के बाद एक जोड़ी नई चपल भगवान भोलेनात का इसमरन करते हुए किसी जवर्तमंद को दान करें जा दो समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही विशेश लाभ प्राप्त होगा दोस्तो भगवान भोलेनात का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्च दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भोलेनात अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें ध रहने बाद